sabas best classes में आज हम MUTTON SHAWARMA बनाएँगे। तो इस SHAWARMA को बनाने के लिए हम लेंगे पौन किलो गोश्त यानी mutton लिया है मैंने। देखिए इसके बड़े बड़े पीसेस हैं। पुदीना लिया मैंने और कोतमीर ली, हरी मिर्ची ले लीजिए और एक बड़ी प्याज ले लीजिए। तीन टीस्पून soy sauce है, दो टीस्पून green chilli sauce और दो टीस्पून अदरक लहसुन पेस्ट है। और यहाँ पर मैंने लिया है दो टीस्पून red chilli sauce और हम एक टीस्पून लाल मिर्च ले लेंगे। एक टीस्पून chicken masala लीजिए और आधा टीस्पून हम काली मिर्च ले लेंगे। देखिए मैंने काली मिर्च को पीस कर रखा है। और एक टीस्पून हम chat masala लेंगे। दो टीस्पून विनेगर लीजिए या एक नींबू का रस भी आप ले सकती हैं। हम सबसे पहले गोश्त को सारे मसाले जो मैंने बताए थे वो लगाकर गला लेंगे। तो देखिए एक एक से सारे मसाले डाल दीजिए। मैंने अदरक लहसुन पेस्ट डाल दिया, green chilli sauce डाल दिया, red chilli sauce डाल दिया, फिर मैं soy sauce डाल रही हूँ। फिर हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। दिए गए सारे मसाले हमें लगाना है। कोतमीर डाल दीजिए, हरी मिर्च डाल दीजिए और पुदीना भी डाल दीजिए। फिर मैंने प्याज डाल दी और उसके बाद आप chat masala और chicken masala, काली मिर्च भी डाल दीजिए। देखिए मैं इसमें विनेगर डाल दिया। मैंने सारे मसाले डाल दिए, chicken masala, chat masala और काली मिर्च भी डाल दी और इसे मैं अच्छी तरह से हिलाऊँगी। अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी और नमक डालने के बाद इसे हम गलाने के लिए रखेंगे। गलाने के लिए मैं इसमें एक से डेढ़ ग्लास पानी डाल दूँगी ताकि गोश्त बहुत अच्छी तरह से गल जाए। हमें गोश्त को इतना गलाना है कि वो हाथ से टूट जाए। देखिए मैं अब इस गोश्त को एक फ्राई पैन पे डाल रही हूँ। पैन पर थोड़ा सा पहले तेल डाल दीजिए और फिर उसके बाद इस गोश्त को इसमें डाल दीजिए। ग्रेवी ना डालिए वरना ग्रेवी जल जाएगी। सिर्फ गोश्त के पीसेस डालकर इसे फ्राई कर लीजिए। जब ये थोड़ा फ्राई हो जाएँगे तब हम इसमें कोथमीर डाल देंगे और फिर इसे निकाल लेंगे। फ्राई होने के बाद मैंने इन गोश्त के पीसेस को निकाल लिया और अब मैं इसे चाकू से थोड़ा सा कट कर रही हूँ। अपनी पसंद के हिसाब से पीसेस कर लीजिए, या तो आप बारीक करिए या आप थोड़े से बड़े-बड़े भी पीसेस रख सकती हैं। फिर मैंने इसमें एक, एक से डेढ़ teaspoon green chilli sauce add कर दिया। देखिए अब SHAWARMA के लिए हमारा गोश्त तैयार है। अब मैं इसके लिए आटा गूंदूंगी। यहाँ मैंने आधा किलो मैदा लिया और आधा टीस्पून नमक है, एक टीस्पून शक्कर है और तीन टीस्पून तेल है। अब एक बोल में पानी लीजिए और इसमें आप एक टीस्पून शक्कर को अच्छी तरह से घोल लीजिए यानी मिक्स कर लीजिए। जब शक्कर मेल्ट हो जाएगी तब हमें इसमें तीन टीस्पून oil ऐड कर लेना है। फिर मैं इसमें मैदा डालूंगी।
और फिर नमक डाल दीजिए और इसे आटा गूंद लीजिए। पहले अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। जब सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगी तब हम इसका आटा गूंद लेंगे। ना ये बहुत नरम हो और ना ही बहुत सख्त हो, मीडियम आटा आप गूंद लीजिए और इसे एक आधा घंटा रख दीजिए। आधे घंटे बाद इसकी हम रोटियां बना लेंगे। आप चाहें तो एक बड़ी सी पतली रोटी बनाइए, मैं यहाँ पर डबल रोटी बना रही हूँ। इस तरह से मैंने दो छोटी-छोटी रोटियाँ बेल ली और उस पर हम oil लगा लेंगे। देखिए मैंने इस पर oil लगा लिया। अब थोड़ा सा हटा कर आप दूसरी रोटी रखिए ताकि सेकने के बाद निकालने में आसानी हो। अगर हम एग्जैक्ट पोजीशन पर रखते हैं तो निकालते वक्त मुश्किल होती है। हम अगर थोड़ा सा हटा कर रखते हैं रोटी को दूसरी रोटी पर तो निकालने में आसानी हो जाएगी। आप इसे पतला बेल लीजिए। देखिए बहुत गर्म तवे पर इसे डालिए और दोनों साइड से सेंक लीजिए। सेकने के बाद इसे निकाल लीजिए और अलग कर लीजिए। आप चाहें तो तवे पर भी अलग कर सकती हैं और इसे आप निकालने के बाद फोल्ड करके रख लीजिए ताकि वो ठंडी होकर कड़क ना हो जाए। देखिए अब मैं इस पर SHAWARMA के लिए मैं मस्टर्ड लगा रही हूँ। रोटी पर मैंने मस्टर्ड लगाया, फिर कटी हुई पत्ता गोभी लगाई जो मैंने बहुत बारीक काटी थी। फिर मैंने गोश्त रखा। देखिए वही गोश्त जो हमने बनाया था वो गोश्त मैंने इस पर रख दिया। फिर उसके बाद हम इस पर दूसरी चीज़ें रखेंगे, जैसे मैं इस पर mayonoise डाल रही हूँ, आप चाहें तो cheese भी डाल सकती हैं। फिर उसके बाद मैंने ककड़ी रख दी और फिर हम प्याज रखेंगे। अब आप इसे फोल्ड कर लीजिए। देखिए मैंने इसे पैक कर लिया, अच्छी तरह से फोल्ड कर लीजिए और तवे पर थोड़ा सा तेल डालिए। आप चाहें तो butter भी डाल सकती हैं, butter की वजह से बहुत ही मज़ेदार लगेगा ये। Butter या घी या तेल डालकर आप इसे दोनों साइड से सेक लें। तो देखिए कितना शानदार SHAWARMA हमारा तैयार हो चुका है। आप इसे बीच में से कट करके टमाटर सॉस के साथ सर्व कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो आप हमारी रेसिपी को जल्दी से लाइक कीजिए। मज़ेदार रोज़मर्रा और दावती खाने अगर आसान तरीके से सीखने हों तो sabas best classes को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, हमारे वीडियोस अपने जानने वालों के साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching my video.